अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय गाइड। इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा कि हमारे पास जो अपना स्टूडेंट्स का डाटा होता है, अगर हमें उसके साथ जो है वो रॉज में ही जो है वो उनकी इमेजेस भी add करनी हो तो हम किस तरीके से कर सकते हैं। तो सबसे पहले मैं एक्सेल पर आ जाता हूँ। अच्छा, यहाँ पे ये मेरे पास डाटा बना हुआ है कि आप देख सकते हैं कि इसमें स्टूडेंट की आईडी आ रही है, ठीक है, स्टूडेंट का नेम आ रहा है और साथ में उसकी पिक्चर्स भी जो है यहाँ पे मैंने लगा रखी हैं, ठीक है। तो अगर आपको ये डाटा जो है वो खुद से बनाना हो तो आप किस तरीके से बना सकते हैं। तो सबसे पहले मैं ये डाटा जो है वो कॉपी कर लेता हूँ, ठीक है। अच्छा, यहाँ पे इस डाटा में आप देख सकते हैं कि ये मेरे पास picture साथ में अप्लाई हुई हुई है, ठीक है। और अगर फॉर एग्जांपल मैं इसकी जो साइज़ है वो छोटा करता हूँ तो मेरी इमेजेस भी जो है वो उसके साथ मूव हो रही हैं, ठीक है। जैसे मैं सेल को जो है वो छोटा कर रहा हूँ तो मेरी इमेजेस भी जो है वो उसके साथ छोटी हो रही हैं, ठीक है। तो वो हम इस तरह का जो वो डाटा है वो किस तरीके से क्रिएट कर सकते हैं। तो सबसे पहले मैं इसको कॉपी कर लेता हूँ न्यू शीट के ऊपर, ठीक है। मैं शीट टू पे आ जाता हूँ और यहाँ पे मैं इसको पेस्ट स्पेशल कर देता हूँ। अच्छा, पेस्ट स्पेशल जो है वो मैंने यहाँ पे इसकी शॉर्टकट की जो है वो क्रिएट कर रखी है माइक्रो के थ्रू, ठीक है। तो अगर अभी तक आपने जो है वो पेस्ट स्पेशल की शॉर्टकट की क्रिएट नहीं की है तो आप मेरी वीडियो देख के जो है वो उसको फ़ौरन क्रिएट कर लें, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होती है आपके लिए, ठीक है। बाकी अगर आप नहीं करना चाहते तो आप इसको राइट क्लिक करके पेस्ट स्पेशल वैल्यूज़ भी कर सकते हैं, ठीक है। अच्छा, तो सबसे पहले मैं इसकी जो फॉर्मेटिंग मैंने वहाँ पे की हुई थी मैं वो कर लेता हूँ सबसे पहले, ठीक है। इसको मैंने सेलेक्ट किया, फॉर्मेट सेल पे जाएंगे हम, ठीक है, फिल इफेक्ट्स पे जाएंगे और यहाँ पे जाके जो मैंने वहाँ पे कलर्स दिए हुए थे वो मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ, ठीक है। उसके बाद मैंने इसको सेलेक्ट किया और इसके ऊपर मैं बॉर्डर अप्लाई कर देता हूँ, ठीक है। तो इसका जो मेरा लुक था वो जैसा यहाँ पे था वैसा बन गया। अच्छा, यहाँ पे कलर मैंने वाइट यूज़ किया हुआ था तो उसका भी जो मैं वाइट ले लेता हूँ, ठीक है। अच्छा, अब इसके बाद यहाँ पे जो मैंने उसका साइज़ रखा हुआ था वो फोर्टी थ्री फोर्टी फाइव था, तो मैं यहाँ पे भी इसका जो सेल का साइज़ है वो फोर्टी थ्री फोर्टी फाइव कर लेता हूँ, ठीक है। अच्छा, अब इसके बाद जो है वो हम यहाँ पे इमेज insert करेंगे, पिक्चर्स पे जाएंगे, insert पे जाके हम पिक्चर्स पे जाएंगे, दिस डिवाइस, ठीक है। और यहाँ पे मेरे पास इमेज है तो इसमें मैं फ़िलहाल कोई भी एक इमेज जो है वो कॉपी कर लेता हूँ। अच्छा, जब भी हम कोई भी न्यू इमेज इसके अंदर add करते हैं, insert करते हैं, तो हमारे पास इसी तरीके से जो है वो जो भी उसका ओरिजिनल साइज़ होता है वो आता है, ठीक है। तो उसको मैं यहाँ से छोटा कर लेता हूँ। आप डायरेक्ट जो है वो यहाँ से भी इसको स्मॉल कर सकते हैं, ठीक है। मैंने जो है यहाँ से इसको हाइट को जो है उसको कम किया तो वहाँ से इसका साइज़ जो है वो चेंज हो गया, ठीक है। इसको मैं यहाँ पे सना के ऊपर अप्लाई कर देता हूँ, ठीक है, जो भी इसका साइज़ है, और कॉलम को जो है वो उसके हिसाब से सेट कर देता हूँ। ठीक है, अब इसके बाद जो है मैं इस इमेज के ऊपर क्लिक करूँगा, इसकी फॉर्मेट साइज़ एंड प्रॉपर्टीज़ में जाऊँगा और यहाँ पे जो है मैं इसकी प्रॉपर्टीज़ में सेलेक्ट कर लूँगा move and size with cells. ठीक है, तो अभी अगर आप देख रहे हैं कि मैं इसको छोटा बड़ा कर रहा हूँ सेल को, तो ये जो है वो इसका साइज़ जो है वो चेंज नहीं हो रहा है। ठीक है, लेकिन जब मैं इसके ऊपर क्लिक कर दूँगा, ठीक है, तो अब अगर मैं इसको चेंज करूँगा तो मेरा जो इमेज का साइज़ है वो भी इसके साथ चेंज होगा। ठीक है, तो इसको वापस बड़ा कर देता हूँ। अच्छा, अब इसके बाद जो है वो अब हमें जो है वो ये काम हर इमेज के ऊपर करना होगा। ठीक है, हर सेल के ऊपर जो हम इस तरीके से अप्लाई करेंगे, तो इसलिए मैं उसका शॉर्टकट क्या करूँगा कि मैंने इस इमेज को कॉपी किया, ठीक है, यहाँ पर रख के इसको पेस्ट कर दिया, यहाँ इसको पेस्ट कर दिया और यहाँ पे भी इसको पेस्ट कर दिया। ठीक है, तो अब इसका जो साइज़ था, जो इसकी फॉर्मेटिंग थी, वो सब कुछ सेम है। अब जस्ट मैं इसके ऊपर राइट क्लिक करूँगा और यहाँ पे चेंज picture कर दूँगा। ठीक है, फ्रॉम अ फाइल, मैं यहाँ पे जो भी उस स्टूडेंट की picture है वो मैं यहाँ पे सेलेक्ट कर लूँगा। ठीक है, इसके बाद जो है वो हम यहाँ पे इसको फ्रीज़ कर देंगे। व्यू टैब के अंदर जाके मैं इसको फ्रीज़ कर देता हूँ। ठीक है, तो आप देख सकते हैं कि जो मेरा वहाँ पे मैंने डाटा बनाया हुआ था वो यहाँ पे क्रिएट हो गया। ठीक है, तो इस तरीके से जो हम लोग अपने स्टूडेंट्स के साथ जो है उनकी इमेजेस भी लगा सकते हैं कि जो भी उनकी इन्फॉर्मेशन है, उनका डाटा है, मोबाइल नंबर है, सी एन आई सी है और क्लास वगैरह जो भी है वो सब हम उसमें डाल के उसके साथ उनकी जो है वो इमेज जो, जो है वो भी इसके साथ add कर सकते हैं। ठीक है, तो इस वीडियो में मैंने आपको बताया कि हम लोग किस तरीके से जो है वो रॉ के अंदर या कॉलम के अंदर जो है अपनी इमेजेस भी add कर सकते हैं स्टूडेंट्स की। ठीक है, नेक्स्ट वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा कि अगर आप जो है वो इमेज इस तरीके से add करना नहीं चाहते, क्योंकि इसमें एक प्रॉब्लम ये होती है कि हमारी रॉज जो है वो बहुत ज़्यादा चौड़ी हो जाती है। जैसे कि आप देख सकते हैं कि मेरे पास अभी सिर्फ थ्री स्टूडेंट्स का जो है वो डाटा विजिबल है। ठीक है, तो अब अगर मैं चाहता हूँ कि नहीं मेरे पास ऐसा ना हो और मेरे पास जो है वो ये रॉज जो है वो उनकी जो विड्थ है वो कम हो, ठीक है, ताकि मेरे पास मैक्सिमम डाटा जो है वो शो हो सके। तो अब अगर मैं ऐसा चाहता हूँ और फिर मेरे पास इमेज जो है वो थोड़ी छोटी भी है, अब अगर मैं चाहता हूँ कि इमेज जो है वो थोड़ी बड़ी आए, तो उसमें क्या होगा कि मेरी रॉ जो है वो मज़ीद ज़्यादा चौड़ी हो जाएगी, जिसकी वजह से मेरे पास डाटा जो है वो और कम डिस्प्ले होगा। तो अगर मैं चाहता हूँ कि मेरे पास इमेज भी बड़ी शो हो और मेरी रॉ जो है वो भी चौड़ी ना हो, तो वो हम फिर किस तरीके से इमेज अप्लाई कर सकते हैं वो मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊँगा। आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और अगर कोई और फंक्शन आपसे सीखना चाहते हैं तो कमेंट करें, तो इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में आपको बता दूंगा।